नाउ इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, चाइनीज़ HACKING और किस तरीके से India आज के समय चाहता है यूएसए की help Chinese HACKING से डील करने के लिए। यहाँ पे आप देखोगे ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट है, इसको और भी न्यूज़ आउटलेट्स ने पब्लिश किया है कि India seeks US help as China backed hacks threaten military. अभी हाल ही में मुंबई में जो एक साइबर अटैक हुआ हमारी power grid पर, ब्लैकआउट हो गया, वो था एक सिविलियन साइबर अटैक। डर अब यहाँ पर यह है कि मिलिट्री साइबर अटैक बड़े स्केल पर ना हो जाए, उसको रोकने के लिए भारत चाहता है सहयोग यूएसए का, और ना सिर्फ यूएसए का, यूएसए समेत ऑस्ट्रेलिया, जापान और जो कंट्रीज हैं, प्राइमरली जो क्वाड कंट्रीज हैं, यहाँ पे India आज के समय बात कर रहा है और कोशिश ये की जा रही है कि एक प्रॉपर cybersecurity का डिफेंस मैकेनिज्म हम बना पाएं। और ये डेवलपमेंट आई है एक ऐसे टाइम में जब हाल ही में हमारे chief of defence staff Bipin Rawat ने यह कहा है कि China कंप्लीटली केपेबल है of disrupting systems by launching cyber attacks on India. Disrupt करना होता है कि जिस तरीके से वो फंक्शन कर रहे हैं फंक्शन नहीं कर पाएंगे, everything will be in chaos. और हमारे सीडीएस ओपनली ये बात एक्नॉलेज कर रहे हैं कि China के पास कैपेसिटी है कि ये लोग इस टाइप के साइबर अटैक्स लॉन्च कर सकते हैं भारत में। ये कोई U.S की कंपनी की रिपोर्ट नहीं है। So this is a very serious matter और इसलिए India यहाँ पर चाहता है कि U.S के साथ हम cooperation करें। U.S के साथ देखो ऑलरेडी आपको पता होगा कि हम चार फाउंडेशनल एग्रीमेंट साइन कर चुके हैं। एक है GSOMIA, general security of military information agreement, फिर है लेमोआ, फिर कॉमकासा और उसके अलावा बेका। अब इसी स्ट्रक्चर पे ये भी बातचीत चल रही है कि cybersecurity पर बेस्ड एक नया एग्रीमेंट India और U.S साइन करें जिसके अंडर रियल टाइम कोऑर्डिनेशन होगी cybersecurity थ्रेट के बारे में। अभी के लिए देखो, कहने के लिए एक एमओयू साइन कर रखा है India और U.S ने, आ, काफ़ी पुराना एमओयू है, 2012 में साइन हुआ था, 2018 में इसको रिन्यू किया है हाल ही में। यहाँ पे आप देख पाओगे the economic times का आर्टिकल है, India US renew agreement for cyber security coordination. मगर, मगर इस एग्रीमेंट में इतनी पावर है नहीं, इसमें इतने प्रावधान है नहीं। इसमें बेसिक बात सिंपली यहाँ पर यह है कि जो भारत की सीईआरटी है, सीईआरटी होती है Indian computer emergency response team. अगर भारत पर होता है कोई साइबर अटैक तो सबसे पहले हरकत में आती है सीईआरटी। तो इंडियन सीईआरटी और U.S सीईआरटी आपस में बस कोऑर्डिनेट करते हैं कुछ एस्पेक्ट में कि प्रैक्टिसेस क्या होनी चाहिए, क्या हमें करना चाहिए फॉर सेफ्टी, मगर कोई प्रॉपर मैकेनिज्म बिल्ड नहीं हुआ इस एग्रीमेंट के अंडर। और India ये इशू U.S के सामने पहले भी रेस कर चुका है। यहाँ पे आप देखोगे 2020 का आर्टिकल है, India के जो एम्बेसडर हैं टू U.S ये ओपनली कह चुके हैं कि cybersecurity ये critical है भारत की नेशनल सिक्योरिटी के लिए, और ना सिर्फ भारत की, इवन U.S की नेशनल सिक्योरिटी के लिए, और दोनों कंट्रीज को यहाँ पर मिलकर काम करना होगा अगर हम चाहते हैं एक सुरक्षित साइबर स्पेस। मगर हमको ये बात भी एक्सेप्ट करनी होगी कि इंडियन आर्मी में हर महीने दो बार साइबर अटैक अटेम्प्ट होते हैं। ठीक है, ये देखा गया 2019 में देखा गया है, 2020 का डेटा आएगा, बताया जा रहा है कि 2020 में हो सकता है कि साइबर अटैक्स ऑलरेडी बढ़ गए हों। अब यहाँ पे आप कहेंगे ठीक है, अटैक्स हुए हैं, मगर क्या कभी कोई massive cyber attack Indian government पे हुआ है और क्या वो अटैक सक्सेसफुल भी था? तो यहाँ पे आपको जानना होगा 2010 के प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस अटैक के बारे में। कभी इसके बारे में सर्च करिएगा, हमारे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर ने ऑन रिकॉर्ड ये बात एडमिट करी थी। यहाँ पे आप देखेंगे इस पे कई आर्टिकल्स आपको मिलेंगे। जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर थे उस टाइम के एम के नारायणन, ये कह रहे हैं कि चाइनीज हैकर्स इन्होंने हैक कर लिया था पीएमओ कंप्यूटर्स को। अब ये अपने आप पे इतनी एम्बेरसमेंट थी देश के लिए कि प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस, जो आप कह सकते हैं पावर के हिसाब से, I mean it is the most powerful office in India, वहाँ पे जो कंप्यूटर्स थे वो चाइनीज हैकर्स ने 11 साल पहले हैक कर लिए थे। और यहाँ पे अगर आप सोच रहे हैं कि ठीक है India ने इस एपिसोड से काफ़ी कुछ सीखा होगा, उसके बाद कोई मेजर अटैक हुआ नहीं होगा, तो आप यहाँ पर गलत हैं, क्योंकि सिर्फ इसके अगले साल 2011 में जो सीबीआई की वेबसाइट है ये हैक कर ली गई थी और यहाँ पर भी बताया गया था कि मेन यहाँ पे जो हैकर्स हैं ये है चाइनीज़। China के जो साइबर अटैक्स हैं, जो China के हैकर्स हैं, ऐसा नहीं है कि अचानक से सामने आ गए हैं, पिछले 10 साल से हम ये अटैक झेल रहे हैं। एक्चुअली इससे पहले काफ़ी बड़े अटैक्स हो चुके हैं, अब तो रिलेटिवली कम अटैक्स हो रहे हैं कंपैरिजन के हिसाब से। मगर हमको यहाँ पे एक्सेप्ट करना होगा कि India अभी भी तैयार है नहीं साइबर अटैक से डील करने में। अभी हाल ही में हार्वर्ड की एक रिपोर्ट आई, इन्होंने 30 कंट्रीज़ को जज किया उनकी साइबर अटैक या फिर साइबर अटैक झेलने की कैपेसिटी के हिसाब से, और इन्होंने ये बताया कि India दूर दूर तक भी एक सुपर पावर नहीं है साइबर स्पेस के इशू को लेकर। जो इनकी रिपोर्ट है ये मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। सो रिपोर्ट का नाम है national cyber power index 2020, Harvard Kennedy school ने इसको पब्लिश किया है। इसको आप गूगल करोगे तो रिपोर्ट आपको मिल जाएगी। तो इनके हिसाब से नेशनल साइबर पावर इंडेक्स में नंबर वन पे जो देश है वो China नहीं है, आज भी यूएसए है। साइबर अटैक की जो कैपेसिटी है, जो U.S के पास एबिलिटी है, जो आज के समय इनके पास स्किल है, इनके हैकर्स के पास, it is unparalleled. तो यूएसए है यहाँ पे नंबर वन किंग, नंबर दो पे है यहाँ पे China, नंबर तीन पे यूके है, फिर नंबर चार पे है रशिया। India टॉप टेन में नहीं आता, India टॉप ट्वेंटी में नहीं आता। India की रैंक टॉप ट्वेंटी से बाहर यहाँ पे आपको मिलेगी मलेशिया और वियतनाम के बिल्कुल एक पायदान नीचे। हालांकि टर्की से हम आगे हैं और आप कह सकते हैं पाकिस्तान से भी आगे हैं, मगर it is only a matter of time. अब यहाँ पे मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि देखिए आज के समय कम से कम दर्जनों रिपोर्ट्स आ चुकी हैं बाय वेरियस रिसर्च इंस्टीट्यूट्स कि China बहुत ही बड़े स्केल पर स्किल कर रहा है, सिखा रहा है HACKING की आर्ट, HACKING की टेक्निक पाकिस्तानी हैकर्स को। तो भविष्य में जो साइबर अटैक्स भारत पे होंगे वो सिर्फ China से नहीं होंगे, वो पाकिस्तान से भी होंगे। और पाकिस्तान के लिए साइबर अटैक करना बहुत कन्वीनियंट है, क्योंकि जब ये फिजिकली हमारे सोल्जर्स को हार्म करते हैं तो एक बार वो कंट्री खड़ा हो जाता है, कहता है कि ठीक है देखी जाएगी, हम उन पर एक रिटेलिएशन करेंगे। मगर जब साइबर अटैक होता है, अब मान लो उन्होंने कई घंटों तक हमारी कोई बड़ी सिटी है दिल्ली या मुंबई, वहाँ पे पावर आउटेज कर दिया, उससे हमको मिलियंस का नुकसान हो गया, उन्होंने थोड़ा डैमेज कर दिया हमको।
इस तरीके से धीरे धीरे वो डेटा चोरी करके, कभी गवर्नमेंट ऑफिस का डेटा चुरा कर, पावर सेक्टर को हैक करके, ये काफ़ी डैमेज कर सकते हैं लॉन्ग टर्म में भारत को। और भविष्य में आप देखोगे कि पाकिस्तान की तरफ से भी काफ़ी साइबर अटैक्स आएंगे India पर। और वर्स्ट केस सिनेरियो यहाँ पर यह हो सकता है कि China और पाकिस्तान के हैकर्स मिलकर जो भारत के रेडार्स हैं, जो हमारे एयर डिफेंस सिस्टम है, कहीं से इनको हैक कर ले, इनको कुछ टाइम के लिए डिसरप्ट कर दे, या फिर इसरो की जो इंपॉर्टेंट कम्युनिकेशन सैटेलाइट है जो हम इस्तेमाल करते हैं मिलिट्री पर्पस के लिए, इवन कुछ हद तक मैं कहूँगा सिविलियन पर्पस के लिए भी, अगर इनको ये जैम कर देते हैं, इन सैटेलाइट्स को करीब आप कह सकते हैं 20-25 घंटों के लिए अगर कर देते हैं डिसरप्ट, इससे मैसिव एडवांटेज मिल सकता है पाकिस्तान और China को अगेंस्ट India. तो ये एक रियलिटी है, हमें इसे एक्सेप्ट करना होगा। अगर हम U.S के पास जाते हैं और कहते हैं कि हमारी यहाँ पे help करिए, कोऑपरेट करिए, ये एक बहुत अच्छा मूव है। मैं कहूँगा पहले कर लेना चाहिए था, अभी हम कर रहे हैं तो ये भी मैं कहूँगा काफ़ी अच्छा मूव है। इसी नोट के साथ वीडियो करते हैं खत्म। Thank you for listening and as always God bless you all.